हेलो दोस्तों, welcome to accounting Seekho। दोस्तों, आज की हमारी यह वीडियो business communication के बारे में है और इस business communication में एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है हमारा visual communication का। तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि visual communication क्या होता है, इसका क्या मतलब है, इसकी डेफिनेशन क्या है, इसके एग्जाम्पल्स क्या-क्या होते हैं, या visual communication क्यों ज़रूरी है, इसके फ़ायदे क्या-क्या होते हैं। इसी तरह के और भी बहुत से पॉइंट्स को हम इस आज की वीडियो में कवर करेंगे। दोस्तों, हमारा यह जो सब्जेक्ट है business communication, इसके और भी बहुत से अलग-अलग चैप्टर्स के बारे में और भी बहुत से टॉपिक्स के बारे में मैं बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूँ। आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन सारी वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में हम समझते हैं visual communication के बारे में, जिसमें हम सबसे पहले जानते हैं कि इनका मतलब क्या होता है। दोस्तों, visual communication को हिंदी में हम दृश्य संचार कहते हैं। तो विजुअल का मतलब हो गया दृश्य, यानी जो कुछ भी हम अपनी आंखों के थ्रू देखते हैं उसे ही विजुअल कहा जाता है। और communication का मतलब तो आप सभी जानते होंगे, जब दो लोग आपस में कोई भी मैसेज या इंफॉर्मेशन एक दूसरे से शेयर करते हैं, जिसमें एक सेंडर होता है, दूसरा रिसीवर होता है। तो सेंडर अपना कोई भी मैसेज या इंफॉर्मेशन रिसीवर को देता है या भेजता है, तो रिसीवर उसे एज it is ठीक उसी तरह समझता है जैसा कि सेंडर उसे बताना चाह रहा है। तो यही communication कहलाता है। तो visual communication का मतलब यह हुआ कि जब हम किसी भी मैसेज को बस देख कर ही अच्छे से समझ जाते हैं, उसे बोलने या बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आइए दोस्तों, इसकी मीनिंग के थ्रू हम इसे और क्लियर समझते हैं। Visual communication involves sending and understanding message only through images और picture. The main advantages of this type of communication is that you do not need to know any particular language for understanding it. तो इसका मतलब यह हुआ कि ऐसा communication जिसमें इमेजेस या पिक्चर्स के थ्रू लोगों को कोई मैसेज भेजा जाता है और उसी फॉर्म में समझा जाता है, तो वह visual communication कहलाता है। मतलब इसमें जो कुछ भी हम कम्युनिकेट करते हैं उन मैसेज को अच्छे से समझने के लिए हम इमेजेस या पिक्चर्स का यूज़ करते हैं। तो इस तरह visual communication का सबसे बड़ा फ़ायदा तो यह है कि इस तरह के communication में किसी तरह की लैंग्वेज की ज़रूरत नहीं पड़ती है, किसी भी भाषा की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें हम विजुअलाइज वे में किसी भी पिक्चर या इमेजेस में क्या मैसेज दिए जा रहे हैं उसे अच्छे से समझ सकते हैं। तो दोस्तों, विजुअल्स का यूज़ करने से हमारा जो कंटेंट होता है वह इंगेजिंग बन जाता है। तो कोई भी इंफॉर्मेशन हम डिस्प्ले करके एक दूसरे के माइंड में उसके लिए आइडिया क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरह हम शॉर्ट में कह सकते हैं कि visual communication is a way that people communicate and share information through images और विजुअल्स। अब आइए देखते हैं कि visual communication के एग्जाम्पल्स क्या-क्या हैं, उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं जिसके थ्रू हम visual communication कर सकते हैं। तो यहाँ लिखा हुआ है एग्जाम्पल्स ऑफ visual communication. इसके नीचे कुछ ये एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं।
जैसे visual communication के लिए हम इमेजेस का यूज़ कर सकते हैं, diagrams, flow charts, symbols, signs, animation, advertising etcetera. इन सारे तरीक़ों से हम visual communication कर सकते हैं, अपनी इंफॉर्मेशन को सही तरीके से इफ़ेक्टिव वे में दूसरे पर्सन को समझा सकते हैं, बता सकते हैं। अगर आप इसे और अच्छे से समझना चाहते हैं तो कुछ और एग्जाम्पल्स हैं, जैसे ट्रैफिक सिंबल्स, जो ट्रैफिक के सिंबल्स होते हैं, जैसे कहाँ रुकना है, स्टॉप का सिंबल, स्लो कहाँ करना है कार या बाइक को वो स्लो का साइन दिया हुआ होता है, कहाँ आपको टर्न करना है, अलग-अलग जो ट्रैफिक रूल्स के जो सिंबल्स होते हैं वो साइन से आप समझ जाते हैं उनके बारे में। सेम इसी तरह दोस्तों जैसे ट्रैफिक लाइट्स हैं उसमें भी रेड, येलो, ग्रीन, इन तीनों लाइट्स का अपना अलग-अलग मतलब होता है, उन्हें भी हम अच्छे से समझ जाते हैं, किसी को हमें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके अलावा नो स्मोकिंग जोन, कहीं सिगरेट पीना मना है तो वहाँ पर लिखा हुआ होता है, कोई हमें आकर बताता नहीं है, हम बस ऐसे ही समझ जाते हैं वह साइन देखकर। इसके अलावा sign of railway crossing, road पर आप कहीं जा रहे हैं तो कोई रेलवे क्रॉसिंग है तो वहाँ उसका साइन दिया हुआ होता है। साइन ऑफ फ्लेमेबल सब्सटेंस, जिन चीज़ों से आग लग सकती है उनका साइन दिया हुआ होता है, क्या चीज़ें यूज़ नहीं करना है, डेंजर का साइन होता है। इस तरह बहुत सारे अलग-अलग साइन होते हैं। अब इसमें किसी भी तरह की लैंग्वेज की ज़रूरत नहीं होती है, इसे सभी लोग आसानी से समझ सकते हैं। तो यही visual communication होता है। अब आप यहाँ मेरी यह यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं, इसे अच्छे से समझ रहे हैं, तो मैं जो बोल रहा हूँ आप उसे सुन रहे हैं, तो यह वर्बल communication के साथ-साथ इसमें visual communication भी इन्वॉल्व है। जो कुछ ज़रूरी होता है वह मैं इमेजेस या पिक्चर्स के थ्रू भी आपको शो करता हूँ, बताता हूँ, जिससे कि आप उस चीज़ को अच्छे से समझ पाएँ। तो यही visual communication है। इससे हमें सारी चीज़ों को समझने में आसानी होती है, communication ईजी होता है और इफ़ेक्टिव होता है। एक लाइन में हम इसे यह भी कह सकते हैं कि visual communication is more effective than words. इससे मुश्किल कॉन्सेप्ट जो होते हैं वो जल्दी से और आसानी से समझ में आते हैं। तो इस तरह जब verbal communication, non verbal communication और visual communication का इस्तेमाल करके हम किसी को कुछ बताते हैं, कोई इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो वह इन्फॉर्मेशन वह पर्सन इफ़ेक्टिव तरीके से अच्छे से समझ सकता है। यहाँ आगे लिखा हुआ है, visual communication connects everyone through use of technology and innovation. Businesses can use visual aids during meeting to promote a broader understanding among those who attend. तो इसका मतलब यह है कि टेक्नोलॉजी और इनोवेशन का यूज़ करके visual communication के थ्रू लोगों को कनेक्ट किया जाता है, जोड़ा जाता है। बड़े-बड़े जो बिजनेसेस होते हैं वो अपनी मीटिंग में इन visual aids का यूज़ करके लोगों को और अच्छे से वो अपनी बात को समझा पाते हैं, और जो उसके एम्प्लॉयज़ या मैनेजर्स वो मीटिंग अटेंड करते हैं वो भी सारी चीज़ों को अच्छे से समझ पाते हैं। तो अब ये visual aids क्या है, इसमें क्या चीज़ें आती हैं, तो यहाँ लिखा हुआ है visual aids में include white boards, smart boards, PowerPoint presentations, paper handouts etcetera. These are the different types of visual aids that help in conveying a message effectively. तो ये जो वाइट बोर्ड्स होते हैं जहां हम लिख कर किसी को कुछ बताते हैं, जो स्मार्ट बोर्ड्स होते हैं, पावर पॉइंट में जो प्रेजेंटेशन दी जाती है या पेपर हैंडआउट्स जिसमें किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई चीज़ें पॉइंट्स लिखे हुए होते हैं, तो ये जो अलग-अलग Visual aids होते हैं या किसी भी मैसेज को इफ़ेक्टिव तरीके से बताने में हेल्प करते हैं। इनके थ्रू क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो पाती है। अगर कोई पर्सन किसी मीटिंग में बस बोल रहा है, उसके पास ना किसी तरह के डेटा है, ना कोई चार्ट, डायग्राम, किसी भी तरह की कोई प्रेजेंटेशन नहीं है, तो वह जो मैसेज दे रहा है वो पूरा अच्छे से लोग नहीं समझ पाएंगे जब तक कि उसमें इन सारे Visual aids का इस्तेमाल ना किया जाए। अगर वो स्मार्ट बोर्ड्स पर कुछ लिख कर लोगों को बता रहा है, कुछ प्रेजेंटेशंस हैं जिन्हें वह दिखा रहा है, तो इस तरीके से जो उसमें डायग्राम, चार्ट्स, पाई चार्ट्स, जो भी सारी चीज़ें उसमें शो की जाएंगी, तो सारे लोग जो होंगे वो अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे, उस मैसेज को वो अच्छे से समझ पाएंगे। तो इसीलिए यह visual communication बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है लोगों को अपनी बात और अच्छे से बताने के लिए। तो दोस्तों, visual communication क्या होता है इसके बारे में अब हम अच्छे से समझ चुके हैं। अब आइए इसकी Importance के बारे में जानते हैं कि यह visual communication क्यों इम्पोर्टेंट होता है। Why is visual communication important? इसके कुछ यहाँ पर पॉइंट्स लिखे हुए हैं, इनको बस हम एक एक करके समझते हैं। इसमें सबसे पहला पॉइंट है it helps us remember more information. Visual में जो हम देखते हैं उससे हमें ज़्यादातर चीज़ें याद रहती हैं बजाय सुनने और लिखने के कंपेयर में। तो अगर कोई भी इंफॉर्मेशन विजुअल में दी जा रही है तो वह इंफॉर्मेशन लंबे समय तक याद रहती है। दूसरा पॉइंट है it helps us communicate with person of different language and ages. Visual communication के द्वारा जो अलग-अलग लैंग्वेज के लोग हैं, जो अलग-अलग भाषा बोलते हैं या अलग एज है उनकी, छोटे हों बड़े हों, उन सभी से कम्युनिकेट करने में हेल्प मिलती है। अगर हम किसी भी इमेज या पिक्चर को किसी को बता रहे हैं, शो कर रहे हैं, तो उससे यह फ़र्क नहीं पड़ता है कि कोई पर्सन क्या लैंग्वेज बोलता है, उसकी भाषा क्या है, वह सभी उस पिक्चर को एक जैसे ही, एक तरीके से ही समझेंगे। नेक्स्ट है present your ideas in a more attractive way that is easy to understand. Visual communication इसलिए भी इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि visual communication के द्वारा हम अपने आइडियाज़ को अट्रैक्टिव तरीके से सामने वाले पर्सन को शो कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, ताकि वह पर्सन उसे अच्छे से समझ सके। तो अलग-अलग इमेजेस, पिक्चर्स, डायग्राम, चार्ट्स का यूज़ करके हम अपने आइडियाज़ को अट्रैक्टिव तरीके से लोगों के सामने प्रेजेंट कर सकते हैं। चौथा पॉइंट है।
They are eye catching and help make things more interesting. यह visual communication जो होते हैं यह आई कैचिंग होते हैं और यह चीज़ों को और इंटरेस्टिंग बनाते हैं ताकि समझने में उसे आसानी हो। जैसे अलग-अलग जो कंपनियां हैं वो अपने जो लोगो है उनका वो इस तरह से वह डिज़ाइन करती हैं, बनाती हैं ताकि वो आई कैचिंग हो, उस लोगो को देखकर ही लोग उनके प्रोडक्ट को पहचान सकें कि वह इस कंपनी का है। तो एक लोगो से ही उस कंपनी की पहचान बन जाती है। तो इस तरह इससे हम अपनी इंफॉर्मेशन को इंगेजिंग और इंटरेस्टिंग भी बनाते हैं। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है, कॉम्प्लिकेटेड और lengthy information can be simplified and easily understood. दोस्तों visual communication की Importance यह भी है कि इससे हम कॉम्प्लिकेटेड और लेंदी इंफॉर्मेशन को हम आसानी से समझ सकते हैं। जो भी हमारे पास इंफॉर्मेशन है वह काफ़ी लेंदी है, इंफॉर्मेशन है बड़ी है, ज़्यादा है, तो उसके लिए हम चार्ट्स या डायग्राम का इस्तेमाल करके लोगों को आसानी से बता सकते हैं। अगर हमें कोई रिपोर्ट सबमिट करनी है तो उसमें हम ग्राफ या चार्ट्स का यूज़ करते हैं, ये उस कॉन्सेप्ट को ईजिली एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो इस तरह यह जो visual communication होते हैं यह इफ़ेक्टिव तरीके से हमारी इंफॉर्मेशन को लोगों को बताने में हेल्प करते हैं, इसलिए इसकी Importance है। अब आइए दोस्तों visual communication के एडवांटेज के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि इसके फ़ायदे क्या-क्या होते हैं। तो यहाँ लिखा हुआ है advantages of visual communication. यहाँ इसके पांच पॉइंट्स लिखे हुए हैं या पांच एडवांटेजेस लिखे हुए हैं। इनको हम एक एक करके थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो visual communication का सबसे पहला एडवांटेज है इजी ट्रांसमिशन। मतलब visual communication को एक पर्सन से दूसरे पर्सन को ट्रांसमिट करना आसान होता है, इजी होता है। दूसरा पॉइंट है या दूसरा एडवांटेज है easy to understand. Visual communication के थ्रू ऑडियंस को मैसेज जल्दी पहुंचता है और इसे आसानी से देखकर समझा भी जा सकता है। अब जैसे किसी को अगर आप कोई डेटा शो कर रहे हैं वह रिटर्न में है तो उसे पढ़ने में थोड़ा टाइम लगेगा और उसे समझने में भी टाइम लगेगा, पर वहीं आप अगर उसे चार्ट या डायग्राम में शो करेंगे तो वह जल्दी से समझ में आएगा। तो यह इसका एडवांटेज है। इसका तीसरा पॉइंट है ईजी टू रिमेंबर। दोस्तों अगर आप कोई इन्फॉर्मेशन किसी पर्सन को दे रहे हैं तो आप यह ज़रूर चाहेंगे कि वह इन्फॉर्मेशन या मैसेज उस पर्सन को याद रहे, तो आप उस इन्फॉर्मेशन को विजुअल फॉर्म में डिलीवर कर सकते हैं। इससे लोग ज़्यादा अट्रैक्ट भी होते हैं। आप यह नोटिस किए होंगे कि बड़ी-बड़ी कंपनियां जो होती हैं उनके बैनर्स, होर्डिंग्स आपको हर जगह देखने को मिलती हैं। तो यह भी visual communication ही है। वो चाहते हैं कि आप उनके प्रोडक्ट को हमेशा याद रखें। नेक्स्ट है क्रिएट्स इंटरेस्ट। जब आप विजुअल में किसी को मैसेज देते हैं या टेक्स्ट के साथ-साथ आप ज़्यादा से ज़्यादा इमेजेस या पिक्चर्स का यूज़ करते हैं उस मैसेज में, तो वह पर्सन जो उस मैसेज को पढ़ेगा या देखेगा तो उसे उसमें इंटरेस्ट क्रिएट होता है और वह उस मैसेज को अच्छे से देखता है, सुनता है। Visual communication के एडवांटेज का नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है इफ़ेक्टिव communication.
तो जब visual communication किया जाता है तो यह communication इफेक्टिव होता है, यानी प्रभावी होता है। मीन्स यह लोगों को और अच्छे से समझ में आता है, लोग इस मैसेज को अच्छे से समझ पाते हैं। लोग अच्छे से समझ पाते हैं कि आप उस मैसेज या इन्फॉर्मेशन में लोगों को क्या कहना चाह रहे हैं, क्या बताना चाह रहे हैं। तो यही कुछ visual communication के एडवांटेज होते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज की इस वीडियो में visual communication के बारे में अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप समझ गए होंगे कि visual communication क्या होता है, इसकी मीनिंग क्या है, डेफिनेशन क्या है, visual communication के एग्जाम्पल्स क्या-क्या होते हैं, यानी visual aids क्या-क्या होते हैं, और यह visual communication इंपॉर्टेंट क्यों है, इसकी Importance क्या है और ये इनके एडवांटेज क्या-क्या होते हैं। इन सारे पॉइंट्स के थ्रू अब आप इसे अच्छे से समझ गए होंगे। तो अगर आप इसी तरह की और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन को ज़रूर ऑन रखें ताकि आपको आगे की आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। Business communication की और वीडियोस देखने के लिए चैनल में इसकी प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर चेक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.